गाड़ी चलाते समय फोन इस्तमाल करने से हुआ एक बड़ा हाथसा एक स्कूल वैन जो बच्चों से भरी हुई थी एक 460 टेंपो से जा टकराई जिसमें 18 बच्चे गायल हो गए जिसमें से एक की संगसंग मौत हो गई और 17 कई अलग-अलग अस्पतालों में भरती है आसपास के लोगों का ये कहना है कि जो स्कूल वैन का ड्राइवर था वो फोन बे बात करता हुआ रहा था रॉंग साट से टर्न लेते ही और टेंपो से जा टकराया जो कि ये हालत हो गई आसपास के लोग बच्चों को उठाने की जगा सिर्फ फोटोस घीच रहे थे और वीडियो बना रहे थे जो हमारे देश के लिए एक सर्मनाग बात है जो किसी को मरते हुए देखके सिर्फ अपना बचाप या अपने कपड़े देखते हैं